Hello Pisces, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेकर आई हूँ और हम देखने वाले हैं आपका November Month कैसा जाने वाला है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। अगर आपको Personal Reading चाहिए तो आपको स्क्रीन पे दिख रहे Instagram, WhatsApp पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आइए देखते हैं। Universe please guide. Okay, सबसे पहला कार्ड यहाँ पे है justice, queen of pentacle, five of pentacles, the high priestess. Hmm, सबसे पहली बात तो जस्टिस का कार्ड इतना ही दिखाई दे रहा है कि पहला कार्ड जस्टिस का आना, इसका मतलब ये मंथ में जस्टिस तो आपको मिल के रहेगा, ठीक है। प्लस आप में से काफ़ी लोग के लिए ये जो मंथ है आ, कर्मा का मंथ होगा, जैसे कर्म करोगे वैसा फल मिलता दिखाई दे रहा है। यहाँ पे एक चीज़ और मुझे दिखाई दे रही है, हो सकता है आपके रिलेशनशिप्स काफ़ी यहाँ पे प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं। करियर तो बहुत अच्छा रहेगा पर रिलेशनशिप्स का क्या, वो थोड़े प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं। तो यहाँ पे आ, आपका रिश्तों को बहुत अच्छे से मतलब कहते हैं ना हैंडल करना पड़ेगा यहाँ पर। क्यों? क्योंकि आ, कहते हैं ना एक नाजुक डोर है, कच्चे डोर डोरी टूट जाती है तो फिर फिर वो दोबारा बनना, दोबारा वैसे होना बहुत मुश्किल होता है। तो थोड़ा सा रिलेशनशिप स्ट्रगल रहेगा इस रिलेशनशिप में, पर यहाँ पे अगर आप कामली इस चीज़ को हैंडल करोगे, या ये उन्हीं लोग का बच सकता है जो काफ़ी स्पिरिचुअल है, ठीक है। अगर आप काफ़ी स्पिरिचुअल हो या इस समय पे काफ़ी स्पिरिचुअल रहोगे तो या काम रहोगे तो आपका रिश्ता फिर भी बच जाएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो यहाँ पे आपका रिश्ता ख़राब होगा और आप इन चीज़ों को देखोगे। जितना माइंड काम रहेगा आप इन चीज़ों में नहीं पड़ोगे, प्लस दूर रहोगे, ठीक है। और ये भी अगर काम रहेगा तो सामने वालों को माफ़ भी कर पाओगे अगर उसकी गलती भी है तो। तो यहाँ पे अगर रिलेशनशिप इश्यूज हो रहे हैं तो प्लीज़ इस चीज़ को कामली हैंडल कीजिए, बजाय कि आ, किसी तरह का इसमें रिवेंज, कंपटीशन या कुछ भी लेकर आना रिश्तों में अच्छा नहीं होगा इस समय पर, ठीक है। अच्छा, कोई आपके साथ कुछ बुरा कर रहा है तो यूनिवर्स उससे पंगा लेगा, ठीक है। अगर इस समय पे November Month में यूनिवर्स, अगर नहीं कोई भी पर्सन आपके साथ कुछ बुरा कर रहा है, हाँ, तो यूनिवर्स उसको आंसर देगा उस चीज़ का। आपको किसी को आंसर्स देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
फीमेल्स का जो यहाँ पे ऊर्जा है वो बहुत अच्छी आई है, ठीक है। मेल्स अगर देख रहे हो तो आपको फीमेल का सपोर्ट बहुत मिलने वाला है। अगर किसी फीमेल से आपके रिश्ते अच्छे नहीं है, चाहे वो आपकी मदर हो, सिस्टर हो या आपकी वाइफ हो या आपकी गर्लफ्रेंड हो, जो भी है, तो उनके साथ आप अपना रिलेशनशिप अच्छा रखिए, क्योंकि उनके होने से आपको आगे बढ़ने में मदद मिलती दिख रही, पुश मिलता दिखाई दे रहा है, ठीक है। क्योंकि जो फीमेल्स होती हैं ना यहाँ पे, तो फ़िलहाल आपको इंडिपेंडेंटली वो फाइनेंशियली भी सपोर्ट कर रही हैं, लेकिन एक जो फीमेल होती है वो स्पिरिचुअल लेवल पर अपने पार्टनर को या अपने पर्सन को या अपने मेल को प्रोटेक्ट कर रही होती हैं, ठीक है। आप कभी भी मेल्स आप इतनी आसानी से स्पिरिचुअल लेवल पे नहीं पहुँच सकते, फीमेल्स तो बाय बॉर्न होती हैं, ठीक है, वो एक स्पिरिचुअल लेवल पे होती हैं काफ़ी हद तक, तो वो आपको प्रोटेक्ट कर रही होती है, ठीक है। तो अब उनके साथ अगर आपका रिश्ता अच्छा है तो आपका वीनस भी अच्छा है, मतलब आपके पैसे भी, फाइनेंस भी अच्छे हैं, प्लस यहाँ पे वो आपको स्पिरिचुअल लेवल पे प्रोटेक्ट करती है, कुछ भी बुरी चीज़ या कुछ भी नेगेटिव एनर्जी आप तक पहुँचने नहीं देती। उनको ये होता है कि या तो मुझसे होके गुजरना होगा या तो मैं प्रोटेक्ट करूँगी, अगर कुछ हो भी जाता है तो मुझे पता है कि मुझे क्या करना है। वो पूजा पाठ करती है, आप इतना नहीं करते, आप इतने रिलीजियस नहीं होते जितनी वो होती है, स्पिरिचुअल लेवल पे होती है, हाई होती है, आपसे ज़्यादा होती है। तो मेल्स के लिए भी एक मैसेज है। और फीमेल्स मैं आपको ये भी कहूँगी, आपकी एनर्जी इस समय पे काफ़ी, आपकी एनर्जीज काफ़ी हाई वाइब्रेशन पे रहेगी इस मंथ में। आइए देख लेते हैं। Three of wands, ten of swords, seven of swords. Relationship में कोई चीट कर रहा है किसी को, ये पता चल जाएगा आपको, या कोई आपसे कुछ छिपा रहा है, पूरी सच्चाई नहीं बता रहा है, एक ये इशू भी आ सकता है रिलेशनशिप में, ठीक है। देखिए जॉब में एंड कुछ लोग जॉब छोड़ सकते हैं, यहाँ पर दिख रहा है, या हो सकता है कि आपको फाइनेंशियली थोड़ा स्ट्रगल देखना पड़े, फाइनेंशियली भी फीमेल्स आपको मुझे दिखाई दे रहा है, या हो सकता है कि आप भी कोई जॉब छोड़ रहे हो और न्यू जॉब पे जा रहे हो, ये भी पॉसिबल दिखाई दे रहा है। ये मंथ आपके लिए एक्सपेंशन बढ़ा रहेगा, एक्सपेंशन प्लस एक्सप्लोरेशन, आप एक्सप्लोर भी करोगे, यहाँ पे खुद को भी एक्सप्लोर करोगे और अपने पोटेंशियल को भी एक्सप्लोर करते हुए दिखाई दे रहे हो। आपके एनिमीज़ बढ़ने के भी चांसेस बंद हो सकते हैं, आपके वर्क प्लेस पे भी, आपके दोस्त भी कभी आप, आपके दोस्त भी आपके एनिमी बन सकते हैं समय पर, या आपको कुछ पता चल सकता है कि आपके पीठ पीछे गॉसिप्स हो रही हैं।
तो इस तरह की चीज़ें भी यहाँ पे होते हुए दिखाई दे रही है, पर ओवरऑल स्पिरिचुअल लेवल पे आपके लिए मंथ बहुत अच्छा है। आप, मैंने बोला ही, जितना आप स्पिरिचुअल रहोगे उतनी प्रॉब्लम्स आप कम देखने वाले हो इस मंथ में, ठीक है। तो जितना यूनिवर्स से कनेक्ट होगे, यूनिवर्स आपको वैसे ही बचाएगा तो बचाएगा, वो तो उसका काम ही है, बट फिर भी ऐसा दिख रहा है कि आप स्पिरिचुअल रहो तो आपके लिए बेटर है। जो भी अप डाउन्स देखोगे वो आपके लिए बहुत ज़रूरी है देखना, उसका एक रोल है। टेम्पटेशन, हाँ, प्रॉब्लम्स तो आएँगी, अप डाउन्स तो आएँगी ही, और आपको स्पिरिचुअल हेल्प भी मिल रही है, स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ। आपको पता चलेगा कि मैं कितना ही पावरफुल हूँ, मैं वो कितना पावरफुल हूँ, वो आपको पता चलेगा तब जब आप इस तरह की सिचुएशन में अटकोगे। आपको डेविल परेशान करेगा, अटकाएगा, और यहाँ पे आप में से काफ़ी लोग टेम्प्ट भी हो सकते हैं, मतलब किसी से, किसी के साथ किसी की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षित भी हो सकते हैं, ठीक है। तो लव वगैरह के लिए भी बहुत अच्छा समय दिखाई दे रहा है, पर ज़रूरी नहीं वो ल, वो जो लव हो वो वो आ, वैसा हो कि आ, कहते हैं ना, आप हो सकता है किसी प्लेयर के चक्कर में भी पड़ जाओ, पॉसिबल है। स्टार्टिंग में तो सब अच्छा अच्छा लगता है, बाद में इश्यूज शुरू होते हैं, रियलिटी सामने आना शुरू होती है। तो कहीं ना कहीं आ, आप में से कुछ लोग के लिए स्टार्टिंग फेज़ हो सकता है रिलेशनशिप में, तो आ, पहले तो बहुत अच्छा लगेगा, आप किसी से टेम्प्ट भी हो जाओगे, आपको पर्सन बहुत अट्रैक्टिव लगेगा, बट बाद में पत्ते खुलेंगे जो है उस इंसान के। और ये भी दिखाई दे रहा है कि आप किसी अच्छे रिलेशनशिप में नहीं हो, ठीक है, चाहे आप उसके साथ कितना मेमोरीज ऑफ लव बनाओ, पर आपके रिलेशनशिप का अच्छा फेज़ अभी नहीं दिख रहा है, November Month में तो नहीं दिख रहा है। प्लस हो सकता है कुछ बातें अगर सामने वाला छिपा रहा है तो वो भी आपको पता चल जाएगी, या फिर वो क्या करने की कोशिश कर रहा है, उसकी इंटेंशंस क्या है आपको लेके, तो वो भी पता चल जाएगी आपको। तो ये भी मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। ओके, let's see और क्या है। Universe please guide. Hmm, trick, yes, कोई तो ट्रिक खेलेगा, ठीक है, ट्रिक कोई तो है जो कुछ छुपाने की कोशिश कर रहा है। आप देख रहे हो पत्ते से वो उसको छुपाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। हो सकता है आप भी हो सकते हो कुछ चीज़ छुपा रहे हो, आपको किसी का सच पता चल चुका है लेकिन आप नहीं बताना चाहते, आपको कोई बात पता है लेकिन आप नहीं बताना चाहते कि आपको पता है कि वो आपके बारे में क्या सोचता है, ठीक है, आपको कहीं से पता चली, तो ये भी हो सकता है आप भी कुछ चीज़ें छुपा सकते हो, ज़रूरी नहीं सामने वाला ही छुपा रहा हो, ठीक है। और हो सकता है कि आपके लिए भी ये भी मैसेज है कि आप अपने next step, new plans, next plans जो भी होते हैं बहुत डिस्कस मत करिए किसी के साथ, ठीक है, जब तक वो आपको मिल नहीं जाता।
अबंडेंस की एनर्जी यहाँ पे इतना ही कहूँगी कि अगर आप कुछ अच्छा बेहतर चाहते हो तो आपको उसके लिए उड़ान भरनी पड़ेगी, बट यूनिवर्स भी आपका आधा काम आसान कर देगा, आपको कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर दे देगा जिससे आप ब्लेस फील करोगे, ग्रेटिट्यूड। तो यूनिवर्स आपको अबंडेंस दे रहा है, ठीक है। अचानक से आपके हाथ बहुत सारा पैसा लग जाना या कुछ बहुत बड़ा, आप बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी या कुछ भी बहुत अच्छा आपके हाथ लग जाना अचानक से, तो ये उसके लिए बहुत अच्छा है ये मंथ, ठीक है। आइए देखते हैं एक सेकेंड। <clears throat> Universe please guide. Hmm, good luck, luck lucky lucky रहोगे, अच्छा लक रहेगा आपका, चीज़ें मिलेंगी और लाइफ की खूबसूरती को समझोगे, लाइफ कैसे जिया जाता है उस चीज़ को समझोगे, रियल लाइफ की मीनिंग क्या है उस चीज़ को समझोगे, तो उसके लिए भी ये मंथ काफ़ी अच्छा है। फ़िलहाल इतनी जल्दी चीज़ें रियलाइजेशन नहीं होती है, टाइम लगता है, तो हो सकता है ये जो स्टार्टिंग है वो यहाँ से शुरू हो जाएगी इस मंथ से, या फिर हो सकता है आप में से काफ़ी लोग तो थोड़ा बहुत रियलाइजेशन आ गई है या रियलाइज़ करने लग गए हो कि लाइफ है क्या एक्चुअली और लाइफ में क्या चीज़ है जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। वो आप समझ जाओगे, वो आपको खुद ब खुद समझ आएगा अपने लाइफ के एक्सपीरियंस के हिसाब से। Natural disaster, risk, frustration, survive, थोड़ा डिफ़िकल्ट पीरियड आएगा जिसमें आपको सर्वाइव करना होगा, थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन भरा भी और रिस्क भी लेना पड़ सकता है। आप लोगों के साथ मिलके टीम वर्क करोगे, कोलैबोरेशन करोगे, यूनिटी की पावर को समझोगे यहाँ पर। ओके, सेटिस्फैक्शन, कंफर्ट और लेज़ी डे, नींद तो अच्छी आएगी फ़िलहाल मैं देख रही हूँ, आप लेज़ी भी बहुत हो सकते हो समय पे, तो काम करने का मन भी नहीं करेगा। ओके, कन्फाइनमेंट टॉलरेंस, यहाँ पर कन्फाइनमेंट पे हम बात करते हैं, पहले हम कार्ड ले लेते हैं फिर बात करते हैं कन्फाइनमेंट पे आराम से। Universe please guide, care, okay, live and learn and good news. तो कुछ बहुत अच्छी खबर आपको मिल सकती है यहाँ पे, प्रेगनेंसी से रिलेटेड, बेबी से रिलेटेड, ठीक है, पेरेंटहुड से रिलेटेड कोई अच्छी खबर मिल सकती है आपको, या आपके बच्चे की वजह से आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है अगर आप पेरेंट्स हैं तो। तो यहाँ पे लिव एंड लर्न भी दिखाई दे रहा है, बहुत सारी चीज़ें आप सीख रहे हो, या न्यू जॉब में जा रहे हो तो वहाँ पे ट्रेनिंग हो रही है आपकी, वहाँ आपके आप कुछ सीख रहे हो, ठीक है। तो किसी भी तरीके से लाइफ में कुछ सीख रहे हो आप, कुछ ना कुछ नया सीखते हुए भी यहाँ दिखाई दे रहे हो, लाइफ के लेसन एक्सपीरियंस से कुछ सीख रहे हो, ठीक है, आगे बढ़ रहे हो, ग्रो कर रहे हो, तो ये वो है। हाँ, गुड न्यूज़ की हमने बात कर ली, कुछ मिरेकल होगा, कुछ सरप्राइज़ आपको मिल सकता है जो आपने ना सोचा हो।
ये जो कन्फाइनमेंट है, मुझे ऐसा क्यों दिखाई दे रहा है कि आपने खुद को किसी, अपनी किसी तरह के बिलीफ में बंद करके रखा है, किसी तरह के समझ में बंद करके रखा है कि आपको ऐसा लगता है कि ऐसा ही होता है और वो धारणा को लेके आप आगे जा रहे हो, ठीक है। थोड़ा सा ओपन माइंडेड होने की ज़रूरत है, चीज़ों को दूसरी तरीके से सोचने की भी ज़रूरत है, ठीक है, और ख़ुद को नेगेटिविटी से निकालने की ज़रूरत है यहाँ पर। तो उन चीज़ों पे ज़रूर ध्यान दें, ठीक है। या ज़रूरी नहीं कि आप किसी चीज़ में बंद रह के रह रहे हो, आपको पता है आपका वहाँ दम घुट रहा है, आपका उनके साथ रिलेशनशिप अच्छा नहीं चल रहा, नहीं बन रहा, अब टॉक्सिसिटी हो चुकी है, वो टॉक्सिक रिलेशनशिप हो गया, फिर भी आप उसमें हो, उसमें से बाहर नहीं आ रहे हो क्योंकि आपको उसमें आदत हो चुकी है, आप कंफर्ट लेवल आपका बन चुका है, तो ये भी कहीं ना कहीं गलत है, ठीक है। तो ये जिनके लिए मैसेज है वो समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहती हूँ। तो ये थी आपकी रीडिंग यहाँ पर। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.